दूसरी तरफ बीजेपी के यूपी इकाई के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से उस देश के अन्नदाता की ऐसी बेइज्जती की जाती है। इन बीजेपी वालों की जो सोच है, इनकी नीति है, इनकी नीयत है, वो किसान विरोधी है। बीजेपी की एक नेता मीनाक्षी लेखी ने किसानों को मवाली कहा था। बीजेपी वाले नेता मवालियों, गुंडों जैसी भाषा का इस्तेमाल कर रहे हैं। इनकी तरह हम नीचे गिर के अभद्र भाषा का इस्तेमाल हम नहीं करेंगे। और योगी आदित्यनाथ को जरा ये याद दिला दें कि हरियाणा में भी आपकी पार्टी के ही सीएम हैं मनोहर लाल खट्टर। तो किसानों ने मनोहर लाल खट्टर के घमंड को मिट्टी में मिला दिया। ये घमंड बड़ी खतरनाक चीज होती है योगी आदित्यनाथ जी। ये मिशन यूपी, मिशन उत्तराखंड होगा। ये किसान आंदोलन हर मायने में, कई मायनों में, इतिहास के पन्नों में स्वर्णिम अक्षरों में यानी सोने के अक्षरों में लिखा जाएगा। सभी किसान भाइयों को हाथ जोड़ के राम राम, सत श्री अकाल, सलाम, जय जवान जय किसान। साथियों, आप सबको मालूम ही होगा कि 26 तारीख को संयुक्त किसान मोर्चा ने उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, जिसमें मोर्चा के तमाम सीनियर नेताओं ने भाग लिया था और वहां से मिशन यूपी और मिशन उत्तराखंड का ऐलान हुआ था। जिस मिशन के तहत संयुक्त किसान मोर्चा ने यह तय किया है कि आने वाले समय में यूपी और उत्तराखंड के अंदर आंदोलन को और भी ज्यादा तेज किया जाएगा, आंदोलन को व्यापक स्तर पर बढ़ाया जाएगा। अब उसके बाद 29 तारीख को यानी परसों जो बीजेपी की जो यूपी की इकाई है बीजेपी पार्टी की, उसके ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से एक ट्वीट किया जाता है सुबह नौ बज के चौबीस मिनट पे। और ये ट्वीट क्या जरा आपको हम दिखा देते हैं। ये ट्वीट देखना बड़ा जरूरी है क्योंकि इस ट्वीट में देश के अन्नदाता यानी देश के किसान का बड़ा अपमान किया गया है बीजेपी द्वारा। और ये ट्वीट बीजेपी के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से हुआ है। ये देखिए आप, इसमें एक ये ट्वीट उन्होंने ये किया है नौ बज के चौबीस मिनट में। इस ट्वीट में क्या है कि एक आदमी जा रहा है, उसको किसान आंदोलन के तौर पे दिखाया गया है, वो हरे रंग के कपड़े पहने हुआ है, तो वो एक आगे जा रहा है और आगे रास्ता जा रहा है यूपी की तरफ, ऐसा उसमें दिखाया गया है। तो सामने से एक आदमी आता है जिसको नाम दिया गया है बाहुबली, और वो कहता है उससे, किसान आंदोलन वाले व्यक्ति से, कि भाई सुना है लखनऊ जा रहे हो तुम, कि मैं पंगा ना लिए भाई, योगी बैठा है बक्कल तार दिया करे और पोस्टर भी लगवा दिया करे। ये कह रहा है एक आदमी किसान आंदोलन वाले व्यक्ति को। और उसके बाद ऊपर एक और फोटो है, इस फोटो में जो आदमी किसान आंदोलन के तौर पे दिखाया गया है उसको कोई व्यक्ति घसीट के लेके जा रहा है बाल पकड़ के, और जो घसीट के लेके जा रहा है वो एक तरीके से वो योगी दिखाया गया है, वो क्योंकि उसके भगवा कपड़े दिखाए गए हैं, और उस किसान आंदोलन वाले व्यक्ति को ऐसे बालों से पकड़ के घसीट के लेके जाया जा रहा है।
अब सवाल यहां पे यह खड़ा होता है, एक तरफ तो प्रधानमंत्री कहते हैं कि देश का किसान अन्नदाता है, दूसरी तरफ बीजेपी के यूपी इकाई के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से उस देश के अन्नदाता की ऐसी बेइज्जती की जाती है, उसको ऐसे अपमानित किया जाता है। इससे एक बात तो क्लियर हो गई, इन बीजेपी वालों की जो सोच है, इनकी नीति है, इनकी नीयत है, वो किसान विरोधी है, ये बात तय हो जाती है। और दूसरी बात, अभी कुछ दिन पहले बीजेपी की एक नेता मीनाक्षी लेखी ने किसानों को मवाली कहा था, लेकिन यहां पे कौन मवालियों जैसी भाषा का इस्तेमाल कर रहा है? बीजेपी वाले नेता मवालियों गुंडों जैसी भाषा का इस्तेमाल कर रहे हैं। और ये जब ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से उनका ट्वीट हुआ है, इसका मतलब इस ट्वीट में बीजेपी के सभी शीर्ष नेताओं की सहमति है, तभी ये इस पे ट्वीट हुआ है। और गुंडों मवाली जैसी भाषाओं का, ऐसी पिक्चर का इस्तेमाल तो बीजेपी वाले कर रहे हैं। अगर हम चाहें तो इनको इसी भाषा में भी जवाब दे सकते हैं, हमें वो भी देना आता है, लेकिन हम नहीं देंगे, क्योंकि हम जिस किसान कौम में पैदा हुए हैं उस किसान कौम ने हमें यही सिखाया है कि हमें हमेशा सभ्यता के दायरे में रह के अपनी बात करनी है, हमें मर्यादाओं में रह के अपनी बात करनी है। इसलिए इनकी तरह हम नीचे गिर के अभद्र भाषा का इस्तेमाल हम नहीं करेंगे, हम तो अपनी सभ्य भाषा में ही जवाब देंगे। और योगी आदित्यनाथ को जरा ये याद दिला दें कि हरियाणा में भी आपकी पार्टी के ही सीएम हैं मनोहर लाल खट्टर। कुछ महीने पहले ये भी आपकी तरह घमंड में चूर चूर हो रखे थे और मनोहर लाल खट्टर कहते थे कि हरियाणा में जगह जगह जाएंगे, सभाएं करेंगे, किसानों को यह समझाएंगे कि कानूनों के फायदे क्या हैं। उस समय भी सभी किसान संगठनों ने उनको हिदायत दी थी कि किसान अच्छे तरीके से समझ गया है कि ये तीन कानून उसकी मौत के फरमान हैं। किसान अच्छे तरीके से समझ गया है, उसको एमएसपी गारंटी कानून चाहिए, किसानों को ये तीन काले कानून रद्द करवाने ही करवाने हैं। तो उस समय मनोहर लाल खट्टर को यह हिदायत दी गई थी कि आप किसानों को बहकाने के लिए, किसानों को उकसाने के लिए मत जाइए। लेकिन वो तो घमंड में चूर थे, समझ में नहीं आया। जो आदमी घमंड में लीन हो जाता है, जो आदमी घमंड में चूर हो जाता है, उसकी बुद्धि अपने आप कम काम करने लग जाती है। घमंड की एक ये खास क्वालिटी होती है कि जिस आदमी के अंदर घमंड घुसा उसकी बुद्धि अपने आप कमजोर हो जाती है। तो मनोहर लाल खट्टर ने कार्यक्रम करने का प्रयास किया, सभाएं करने का प्रयास किया। उन प्रयासों का, उन सभाओं का क्या हशर हुआ, ये सिर्फ हरियाणा ने नहीं पूरे देश ने देखा था। कैमला गांव में मुख्यमंत्री खट्टर का हेलीकॉप्टर नहीं उतर पाया। रोहतक में किसानों ने जोरदार विरोध किया, हिसार में जोरदार विरोध किया। हिसार में तो इनके उप मुख्यमंत्री जब दो घंटे तक एयरपोर्ट के अंदर बंद रहे तो उसके बाद एयरपोर्ट की दीवार तोड़ के भागे थे। सोनीपत के आवली और बड़ौली गांव में उन्होंने कार्यक्रम करने की सोची, लेकिन एक दिन पहले, एक रात पहले आवली का कार्यक्रम मुख्यमंत्री खट्टर ने कैंसिल कर दिया, कैंसिल करना पड़ा। बड़ौली गांव का दो या तीन दिन पहले उनको कैंसिल करना पड़ा। तो किसानों ने मनोहर लाल खट्टर के घमंड को मिट्टी में मिला दिया। और इनको ये बात ध्यान रखनी चाहिए, इस किसान कौम का इतिहास क्या है, ये इनको जानकारी होनी चाहिए बीजेपी वालों को। बड़े बड़े तानाशाह आए, बड़े बड़े क्रूर शासक आए, जिन्होंने बड़ी बड़ी बातें कही, जिन्होंने कहा कि इस किसान कौम को मिट्टी में मिला देंगे, लेकिन किसान कौम तो मिट्टी में नहीं मिल पाई, लेकिन वो क्रूर तानाशाह और शासक जरूर मिट्टी में मिल गए। ये किसान कौम तो उस समय भी जिंदा थी, आज भी जिंदा है और आगे भी गर्व से सीना ठोक के स्वाभिमान के साथ जिंदा रहेगी। ये घमंड बड़ी खतरनाक चीज होती है योगी आदित्यनाथ जी, ये घमंड बड़े बड़े लोगों को लेके बैठ चुका है, तो इस घमंड को त्याग दीजिए और इस किसान की, इस अन्नदाता की ताकत का इम्तिहान मत लीजिए। मिशन यूपी और मिशन उत्तराखंड तो हर हाल में होगा और पूरे देश के किसान मिलजुल के उस मिशन को मजबूती से करेंगे। पांच सितंबर को मोर्चा ने तय किया है, पांच सितंबर को मुजफ्फरनगर में किसानों की महापंचायत होने वाली है। और आज हम कहते हैं इतनी बड़ी महापंचायत होगी कि देश के इतिहास में सत्तर सालों के इतिहास में इतनी बड़ी कोई किसान महापंचायत पहले हुई नहीं होगी। और पूरा दम लगा के उस महापंचायत को करेंगे, शांति के साथ करेंगे, अनुशासन के साथ करेंगे, एकजुटता के साथ करेंगे। और दूसरी बात साथियों, जब दो हज़ार सत्रह में यूपी में विधानसभा चुनाव हुए, उससे पहले बीजेपी वालों ने क्या कहा था कि यूपी में एक एक किसान का कर्ज माफ करेंगे, लेकिन क्या यूपी में कर्ज माफ हुआ? नहीं हुआ। कर्ज माफी के नाम पे किसानों के साथ मजाक किया गया। किसी किसान को दो रुपए का चेक दिया गया तो किसी किसान को छत्तीस रुपए का चेक दिया गया तो किसी किसान को सौ रुपए का चेक दिया गया। इनके पांच साल पूरे होने को हैं। योगी आदित्यनाथ बताएं कि कितने किसानों को कर्ज मुक्ति इन्होंने की, जो ये बड़े बड़े वादे करते थे। आज उत्तर प्रदेश के अंदर गन्ना किसानों की बारह हजार करोड़ की पेमेंट बकाया है। कानून ये कहता है कि पंद्रह दिन में पेमेंट नहीं हुई तो ब्याज भी मिलेगा। ब्याज तो छोड़ दीजिए, जो किसानों की खून पसीने की कमाई है, जो उनका मूल है, वो उनको नहीं मिल रहा है। एक एक दो दो साल तक इंतजार करना पड़ता है। तो जो ये योगी सरकार, जो ये मोदी सरकार है, ये सारी चीजें साबित करती हैं कि इन सरकारों की जो छवि, इनकी नीति, इनकी नीयत, इनकी सोच, इनकी मंशा किसान विरोधी है। और दूसरी बात साथियों, एक और बात, एक बात हम अपने किसानों को भी एड्रेस करना चाहते हैं। मेरे भाइयों, आपकी शांति, आपकी एकजुटता, आपका अनुशासन, ये आपकी सबसे बड़ी उपलब्धि है। जो आपने इतने सभ्य तरीके से, इतने अनुशासित तरीके से आज तक जो ये आपने किसान संसद जो चला रहे हैं, जो संसद मार्ग पर दिल्ली में जो आप किसान संसद चला रहे हैं, इस किसान संसद ने पूरे देश में ही नहीं पूरी दुनिया में भी मैसेज दिया है कि एक किसान कितना समझदार है। वहां पे एक साधारण किसान ने जब इन कानूनों के बारे में कमियों को बताया तो पूरे देश और दुनिया ने देखा। पहले बीजेपी वाले कहते थे कि ये किसान गुमराह हो रखे हैं, ये किसान भ्रमित हैं, लेकिन जब एक साधारण किसान ने वहां जाके किसान संसद के अंदर माइक लेके जब वो दहाड़े कि भाई किस कानून में क्या गलती है, जब उन्होंने बताया कि एपीएमसी बाईपास अधिनियम से मंडियां बर्बाद हो जाएंगी, मंडियों की किसानों को क्या जरूरत है, जब ये उन्होंने एक्सप्लेन किया तो पूरे देश और दुनिया ने देखा कि भ्रमित तो, गुमराह तो बीजेपी आरएसएस वाले हो रखे हैं, ये किसान तो समझदार है और किसान सारी चीजें अच्छे तरीके से जानता है।
और इनको बीजेपी आरएसएस वाले ये अंबानी अडानी के साथ मिलके किसानों को नुकसान पहुंचाने का काम कर रहे हैं। ये चीज पूरे देश और दुनिया ने देखी। जब आपकी इतने शांति, अनुशासन और एकजुटता के साथ ये कार्यक्रम चल रहा है, उससे बीजेपी वालों में बौखलाहट पैदा हो रही है। इसीलिए बार बार किसानों को उकसाने के, किसानों को भड़काने के लिए बयान देते हैं ये बीजेपी आरएसएस वाले। मेरी आप सबसे हाथ जोड़ के विनती है साथियों, जिस सभ्य तरीके से, जिस जिस अनुशासित तरीके से, जिस शांतिपूर्ण तरीके से आपने आज तक अपना कार्यक्रम चलाया है, पिछले आठ महीने में आपने अपना आंदोलन चलाया है, हमें इसी शांति को बना के रखना है, इसी एकजुटता, इसी अनुशासन को बना के रखना है। यदि किसी एक भाई की भी जाने अनजाने में गलती से हमारी शांति भंग हो गई तो यकीन मानिएगा आंदोलन को इतना बड़ा नुकसान हो जाएगा कि आने वाली पीढ़ियां उसकी भरपाई नहीं कर पाएंगी। इसीलिए किसी भी सूरत में हमारी शांति भंग नहीं होनी चाहिए, किसी भी तरह के उकसावे में नहीं आना, किसी भी तरह के भड़कावे में नहीं आना। हमें तो बस शांतिपूर्ण तरीके से रहना है, हमें तो बस सभ्य तरीके से रहना है। और अंत में यही कहना चाहेंगे यूपी की बीजेपी पार्टी को और योगी आदित्यनाथ को कि मिशन यूपी, मिशन उत्तराखंड होगा, हर सूरत में होगा, शांतिपूर्ण तरीके से होगा, आंदोलन तेज किया जाएगा। आप लोगों की किसान विरोधी नीतियों के बारे में किसानों को जाके बताएंगे और आपको जो करना है, जिस तरीके से करना है, आप कर लीजिए। यदि आपको जेल में डालना है, आप जेल में डाल लीजिए, देख लेंगे आपकी कितनी बड़ी जेल है, देख लेंगे आपकी जेल की कितनी बड़ी दीवारें हैं। हमारा 80 करोड़ किसानों का परिवार है, इन 80 करोड़ किसानों को कहां डालेंगे जेल में? तो इसीलिए अपना ये घमंड त्याग दीजिए, इस किसान के ताकत का इम्तिहान मत लीजिए। और साथियों, आज जो ये दिन है, इकतीस तारीख का दिन, ये शहीद उधम सिंह जी का शहादत दिवस भी है। वो शहीद उधम सिंह जिन्होंने जलियांवाला बाग के नरसंहार का बदला लेते हुए इंग्लैंड में जाके 1940 में माइकल ओडायर को मौत के घाट उतारा था और देश का स्वाभिमान को जिंदा रखा था और देश के लिए अपनी कुर्बानी दी थी। उसके बाद शहीद उधम सिंह को वहीं पे फांसी की सजा हो गई थी और अंत में उन्होंने अपना नाम पूरे देश को एकजुट करने के लिए, पूरे देश को इकट्ठा करने के लिए उन्होंने अपना नाम रखा था राम मोहम्मद सिंह आजाद। तो जो वो मैसेज दे के गए थे शहीद उधम सिंह, आज उस संदेश को भी दोबारा याद करने की जरूरत है। उन्होंने अपना नाम रखा था अंत में राम मोहम्मद सिंह आजाद। यानी पहली बात, आजाद का मतलब वो आजाद सोच के व्यक्ति हैं, वो देश के लिए काम करेंगे, किसी की गुलामी नहीं सहेंगे। राम से हिंदू का भी आ गया, मोहम्मद से मुसलमान भाइयों का भी आ गया, सिंह से अपने सिख भाइयों का भी आ गया। यानी सब हम एक हैं, हम सब किसान हैं, हम सब मजदूर हैं, हम सब भारतीय हैं।
यही संदेश आज हमें जिंदा रखना है, इसी संदेश को आगे बढ़ाना है। और इस आंदोलन ने बड़े पैमाने पे पूरे देश के किसानों को, पूरे देश के समाज को एकजुटता करने का काम किया है। इसीलिए ये किसान आंदोलन हर मायने में, कई मायनों में, इतिहास के पन्नों में स्वर्णिम अक्षरों में यानी सोने के अक्षरों में लिखा जाएगा। जय जवान, जय किसान। और अंत में ये निवेदन आपसे करेंगे कि जो ये किसान एकता मोर्चा की जो ये टीम है, इस टीम को अपना आशीर्वाद आप देते रहिए। इस वीडियोस को, इन सभी पेज को अधिक से अधिक लाइक और शेयर करते रहिए। धन्यवाद।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत जरूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।